दोस्तों आप सभी यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ बाथरूम में वाटर प्रूफिंग यहाँ पे अप्लाई किया जा रहा है, यानी कि लगाया जा रहा है। आप देख सकते हैं टाइल के नीचे अभी यहाँ जो फ्लोर टाइल है, वॉल टाइल तो लग गई है, फ्लोर टाइल यहाँ पे अभी लगाई जानी है। तो फ्लोर टाइल के नीचे आप देख सकते हैं कि जो दीवार है और जो फर्श है वहाँ पे ये वाटर प्रूफिंग आपको दिख रहा होगा, ये केमिकल यहाँ पे सीमेंट में मिला के अप्लाई किया जा रहा है। तो आगे वीडियो में आपको डिटेल में पूरा बताऊंगा कि आखिर ये प्रोसेस हम करते क्यों हैं, इसको करने से हमें क्या फ़ायदा होता है। और दोस्तों ये छोटा सा जो काम है, मुश्किल से आप हज़ार रुपये अगर एक बाथरूम में आप खर्चा करेंगे तो आपको कम से कम वहाँ पूरे लाइफ में, मतलब जितनी भी आप साल तक आपका ये बाथरूम रहेगा, आपको उसमें कोई परेशानी नहीं होगी और आपका काफ़ी पैसे का बचत भी होगा। अब वो कैसे, आगे वीडियो में आप बने रहिएगा तो आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाएगी। अब जैसे यहाँ देखिए, ये बाथरूम के दीवार पे कैसे सीलन से पूरा पपड़ी यहाँ पे जो प्लास्टर है वो निकल गया है। यहाँ आप देख सकते हैं, मैं जो दिखा रहा हूँ उसका दीवार का क्या हाल हुआ है। महंगा से महंगा पेंट करते हैं, वहाँ पे प्लास्टर करते हैं, सब निकल गया है। तो उस चीज़ से, सीलन से बचने के लिए अब आसपास का बाथरूम के आसपास का जितनी दीवार है सब में वहाँ पे सीपेज आ गया है, आपका कलर ख़राब हो जाता है, वहाँ पे बहुत आपका नुकसान होता है। तो उसको अब ट्रीटमेंट, यानी उसको अब हमें क्या रिपेयर का काम करना है, उसको सही करना है। तो ये नौबत क्यों आती है कि हमारे बाथरूम में सीलन आ रहा है, तो वो इसलिए आती है दोस्तों, आप जैसा आप देखिए, उसको अब क्या है कि आप रिपेयर करेंगे वहाँ पे, फिर आप पूरे बाथरूम को वहाँ पे तोड़ते हैं, सीट को निकालते हैं, पाइप को तोड़ते हैं, फिर दोबारा से उस पर केमिकल लगाते हैं, फिर से आप उस पर पूरा उसको भराव करते हैं, आरसीसी का उसको ढलाई करके, तब फिर से सीट लगाते हैं, टाइल लगाते हैं। तो इस प्रोसेस में आपको कम से कम पंद्रह से बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा खर्चा हो जाता है। ऊपर से आप अगल बगल का दीवार का मरम्मत कराएंगे, उसमें भी पैसा खर्चा हो जाएगा। तो यहाँ पे करना क्या है कि इस सब चीज़ों से बचने के लिए सबसे पहले आप जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कि जिस भी बाथरूम में आपको टाइल लगाने से पहले यहाँ अच्छे से उसका सफाई कर लेना है। जैसे आप देख रहे हैं जितनी भी पपड़ी वगैरह है, नीचे से जो मसाला इसमें जमा हुआ है उसको छेनी हथौड़े से साफ़ करके वो फिर झाड़ू मार के उसको एक एक जितना बालू वालू रेता उस पर गिरा है सब कुछ आपको सफाई कर लेनी है। फिर उसको पानी मारकर और उसको पूरी तरीके से क्लीन कर लेनी है। जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पानी मार के क्लीन किया जा रहा है। फिर उसको आपको क्या करना है, थोड़ा देर सूखने के लिए छोड़ देना है, उसमें हल्का सा नमी बरकरार रहेगा। तब आपको क्या करना है, ये वाटर प्रूफिंग केमिकल उसमें लगानी है। अब लगानी कैसे है वो चीज़ देख लेते हैं।
तो सबसे पहले देखिए, आपको यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डॉक्टर फिक्सिट का ये मैं आपको एक केमिकल दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं 112 pidifin 2k ये केमिकल है। आप देख सकते हैं कि ये हम मैं आपको एक लिक्विड दिखा रहा हूँ, ये लिक्विड है, यानी कि ये आप देख सकते हैं ये पाँच किलो का यहाँ पे लिक्विड है। और ये जो है ये है इसमें पाउडर, यानी सीमेंट की तरह ये पाउडर फॉर्म में आपको मिलेगा।
तो ये दोनों चीज़ एक साथ मिलता है, आप इसको परचेज कर सकते हैं। ये पंद्रह किलो का हमने जो पैकेज है दोनों साथ में मिला था, ये मुझे मिला था लगभग ऐसे ही इक्कीस सौ या बाईस सौ रुपये का। तो आपको करना क्या है, जैसा आप देखिए आपको कोई सा भी एक डब्बा ले लेना है, एक ग्लास वगैरह ले सकते हैं आप या कोई मग ले सकते हैं। उसमें आपको जितना भी क्वांटिटी में है, जैसे आप देखिए ये मैं डब्बा लिया हूँ, इसमें दो बार मैं क्या कर रहा हूँ, इसमें लिक्विड डाल रहा हूँ। जो इसका लिक्विड है दो यहाँ पे डब्बा मैं ये लिक्विड डाल दिया। फिर उसी रेशियो में दो डब्बा मैं यहाँ पे सीमेंट जो पाउडर दिया गया है वो डालूँगा, आप देख सकते हैं। फिर ये दोनों डालने के बाद उसको अच्छे से आपको बहुत मतलब मिक्स करना है, और मिक्स जब तक करना है कि मतलब वो प्योर आपका एक होता है ना कि लिक्विड वो आपस में मिल जाए और बहुत अच्छा फॉर्म एक ले ले जूस की तरह, तो वैसे आपको मिक्स कर देनी है। अगर आपके पास मिक्सिंग इक्विपमेंट हो तो आप उससे अच्छे से मिक्स कर दे, जो आजकल मार्केट में सस्ते मिल जाती है। तो यहाँ साइड पे बहुत लोगों के पास नहीं होती है, तो यहाँ ब्रश से या फिर जो करनी वगैरह है उससे आप उसको मिक्स कर सकते हैं। तो उसको आपको प्रॉपर अच्छे से मिक्स कर लेनी है। और दोस्तों लिक्विड आप अगर मैं पहले ही बताया कि दो डब्बा ही लेना है और सिम पाउडर भी आपको दो ही डब्बा लेना है। और दोस्तों ये जो था इसका मैं फ़ोटो भी आपको यहाँ दे दे रहा हूँ, आप इस फ़ोटो को देख के आप मार्केट से ये ख़रीद सकते हैं। pidifin 2k इसका नाम है, dr fixit 112। अब जो सरफेस यानी जो बाथरूम पे, जहाँ पे बाथरूम के फर्श पे, किचन के फर्श पे, छत पे, बालकनी में, जहाँ पे भी आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं, जहाँ पे भी वाटर प्रूफिंग आपको करना है, जब पहले आप उसका साफ़ सफाई कर लेते हैं, पानी से धुल लेते हैं, तो उसके बाद आपको क्या करना है कि पहला कोट उस पर लगाना है। जैसे आप देखिए यहाँ जो दीवार का एरिया था करीबन वहाँ छः इंच टाइल के नीचे दीवार का जगह है, तो पहले वहाँ पर हमने अच्छे से मोटा पेस्ट बना के इसको अच्छे से लगा दिया है। और आपको कोई सा भी छोटा से छोटा गैप आपको छोड़ना नहीं है, सब जगह वहाँ पे अच्छे से वाटर प्रूफिंग करनी है। याद रखिएगा इसको मिक्सिंग करने में आपको पानी बिल्कुल नहीं मिलाना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे क्या करना है कि एक पहला कोट मारना है। पहला कोट जैसा आप देख रहे हैं इनका हाथ ये हॉरिजेंटल डायरेक्शन में माने एक ही साइड से चल रहा है, तो आपको एक साइड से पूरा पहला कोट मार लेना ही है जितना भी आपका एरिया है। पहला कोट मारने के बाद आप क्या करें, उसको चार से पाँच घंटे आप उसको सूखने के लिए छोड़ दें। अब देख सकते हैं कि यहाँ पे चार से पाँच घंटे सूखने के लिए छोड़ दिया गया था, ये सूख चुका है पूरा पहला कोट यहाँ पे। तो फिर आपको करना क्या है कि यहाँ पे अब दूसरा कोट हमें इसमें करना है, यानी दो कोट में आपको वाटर प्रूफिंग करनी है कम से कम, या आप चाहे तो ज़्यादा, अगर आपका मान लीजिए कि पानी वाला जगह है तो वहाँ पे आप तीन कोट कर सकते हैं, लेकिन दो कोट में इसका आपको प्रॉपर रिजल्ट अच्छा मिल जाता है। तो अब दूसरा कोट कैसे करना है दोस्तों, जैसे पहला कोट मैं ऐसे किया था, जैसे उंगली से आपको बता रहा हूँ। अब दूसरा कोट मुझे चार से पाँच घंटे बाद सीधा करना है, यानी कि वर्टिकल डायरेक्शन में। पहला हमने हॉरिजॉन्टल किया था, दूसरा हमें वर्टिकल ऐसे करना है। तो आपस में जितना भी गैप होगा वो प्रॉपर वहाँ पे हमारा वाटर प्रूफिंग वहाँ पहुँच जाएगा, कोई भी जगह नहीं बचेगा। तो इसमें आपको यही ध्यान रखना है कि सफाई अच्छी होनी चाहिए और प्रॉपर मिक्सिंग होना चाहिए और अच्छा कोट अप्लाई होना चाहिए, तब जाके आपका वाटर प्रूफिंग काम करेगा। फिर इसके ऊपर आप अब यहाँ पे क्या करना है, पाइप का जो काम है पाइप डाल दीजिए। फिर आपको इसमें जो रोड़ी का भराव करना है रोड़ी डाल दीजिए। फिर उसके ऊपर आप अब टाइल लगाइए, टाइल लगा के फिर आप उस पर सीट लगाइए, वॉश बेसिन लगाइए, जो भी लगाइए। फिर टाइल लगाने के बाद आप उसको अच्छे से वाइट सीमेंट से या जो ग्राउटिंग केमिकल आता है उससे आप उसको भराव कर दीजिए। तो वो आपको कभी भी ज़िंदगी में वहाँ पे सीपेज की समस्या नहीं होगी। अगर मान लीजिए टाइल से कहीं भी जाती भी है तो आपको वो छत में रह जाएगा, छत से नीचे या दूसरे दीवार पे वो सीपेज नहीं जाएगा।